प्रणाटर के राजपाल आरिप महम्मत खान जी, करनाटर के राजपाल वजुबे वाला जी, केरला के मुख्यमंत्री, स्री पिनाराय विजयन जी, करनाटर का के मुख्यमंत्री, स्री बी एस एडिवरपा जी, केंद्रिय मंत्री मंदल में मेरे सहयोगी, श्री धर्मेंदर प्रधान जी, प्रहलाज जोसी जी, वी मुरलिधन जी, सांसद गन, विधाय गन, और भाई और बहनो. It is an honor to dedicate the 450-kilometer Kochi-Mangaluru Natural Gas Pipeline to the nation. This is an important day for India, specially for the people of Kerala and Karnataka. These two states are being connected by a natural gas pipeline. I congratulate to people of these states. Congratulations also to all stakeholders for taking steps to providing clean energy infrastructure. The pipeline will have a positive impact on the economic growth of these two states. Kochi-Mangaluru Pipeline इस बात का बहुत बड़ा उदाहरण है, कि विकास को प्रात्विक्ता देते हुए, सभी मिलकर काम करें, तो कोई भी लक्ष असंभव नहीं. ये प्रोजेक्ट से जुड़े लोग जानते हैं, कि इंजिनेरिंग के लिहाज से इसे पूरा करना कितना मुश्किल था. प्रोजेक्ट में कई दिक्कतें भी आई, लेकिन हमारे स्रमीकों, हमारे इंजिनियरों, हमारे किसानों और राज्य सरकारों के सहयोग से ये पाइप्लाइन पूरी हुई. कहने को ये सिर्फ एक पाइप्लाइन है, लेकिन दोनों राज्यों के विकास को गती देने में इसकी बहुत बड़ी भूमिका होने वाली है. क्यों आज देश गैस बेज एकोनोमी पर इतना बल दे रहा है? क्यों वन नेशन वन गैस ग्रीट पर इतनी तेजी से काम हो रहा है? क्यों आत्मनिर भर भारत के लिए गैस बेज एकोनोमी का तेजी से विस्तार बहुत जरूरी है? वो सिर्फ इस एक पाइपलाइन के फायदों से समझ आ जाएगा. पहला, ये पाइपलाइन दोनों राज्यों में लाखों लोगों के लिए इज आफ लिविंग बढ़ाएगी. दूसरा, ये पाइपलाइन दोनों ही राज्यों के गरीब, मद्यमवर्द और उद्दमियों का खर्च कम करेगी. तीसरा, ये पाइपलाइन अनेक शहरों में सीटी गैस डिस्टिपिशन सिस्टीम उसका एक माध्यम बनेगी. चौथा, ये पाइपलाइन अनेक शहरों में सीटी आधारे ट्रांस्पोर्ट सिस्टीम को डेवलप करने का आधार बनेगी. पांचवा, ये पाइपलाइन मेंगलोर केमिकल और फर्टिलाइजर प्लांट को उर्जा देगी. चौथा, ये पाइपलाइन मेंगलोर रिफाइनरी और पेट्रो केमिकल को उर्जा देगी. उन्हें स्वच इंदन देगी. सात्वा, ये पाइपलाइन दोनों ही राज्यों में प्रदूशन कम करने में बड़ी भूमी का निभाएगी. आठवा, प्रदूशन कम होने का सीधा असर होगा परियावरन पर. जितनी कार्बन डाइवशाइड का एमिशन इससे कम होगा, वो लाखो पैड लगाने के बाद भी बाद ही हासिल हो सकता है. साथियों, नवा लाप ये कि परियावरन बहतर होने से लोगों की सहेद भी अच्छी रहेगी, बिमारी पर होने वाला उनका खर्च भी कम होगा. दस्वा, जब प्रदूशन कम होगा, हवा साप सुत्री होगी, शहर में गैस आधारित विवस्ताएं होगी, तो और ज़्यादा टूरिस्ट आएंगे, टूरिजम सेक्टर को भी इसका लाप होगा. और सात्यों, इस पाइपलाइन के दो और लाब है, जिनकी चर्चा बहुत जरूरी है. इस पाइपलाइन के निर्मान के दोरान, बारा लाख मेंडेज का रोजगार जनरेट हुआ है. पाइपलाइन के शुरू होने के बाद भी, रोजगार और स्वरोजगार का एक नया एकोसिस्टिम केरला और करनाटका में बहुत तेजी से विख्षित होगा. फर्ट्रिलाजर उद्योग हो, पैट्रो केमिकल उद्योग हो, बिजली उद्योग हो, हर उद्योग इससे लाब लेगा और रोजगार के आउसर बनेंगे. साथ क्यों, इस पैपलाइन का एक और बड़ा लाब पूरे देश को होगा. जब ये पैपलाइन पूरी क्षमता से काम करना शुरू कर देगी, तो देश की हजारों करोड की विदेशी मुद्रा खर्च, ये खर्च बच जाएगा. भारत, कोग 21 के लक्षों को लेकर, जिस गंभीरता से काम कर रहा है, ये प्रयास हमें उसमें भी मदद करेंगे. साथियों, दुनिया भर के एक्सपर्स का कहना है, कि 21 सदी में, जो भी देश अपनी कनेक्टिविटी पर और क्लीन एनर्जी पर सबसे ज़्यादा जोर देगा, तेजी से काम करेगा, वो तेजी से नई उचाई पर पहुँचेगा. आज आप जिस भी फ्रंट पर देखें, हाइवे कनेक्टिविटी, रेलिवे कनेक्टिविटी, मेट्रो कनेक्टिविटी, एर कनेक्टिविटी, वाटर कनेक्टिविटी, डिजिटल कनेक्टिविटी, या फिर गैस कनेक्टिविटी. भारत में जितना काम अभी हो रहा है एक साथ इतने सभी खेत्रों में उतना पहले कभी नहीं हुआ एक भारतिय के तौर पर ये हम सभी का सुभाग्य है कि हम ये होते हुए अपनी आँखों से देख रहे हैं हम सभी विकास के इस नए अंदुलन का हिस्सा है भाई और भेनों पिछली शताबदी में भारत जिस भी रप्तार से चला उसकी अपनी बज़े रही है मैं उनके विस्तार में नहीं जाना चाहता हूं लेकिन इतना तैह है कि आज का युवा भारत दुनिया पर चाह जाने के लिए अधीर भारत अब धीरे नहीं चल सकता इसलिए ही बीते वर्षों में देश ने स्पीड भी बढ़ाई और स्केल भी बढ़ाया साथ साथ स्कोप भी बढ़ाया साथियों भारत की नई पीडी का एक अच्छा गुण है कि वो तत्थों के आधार पर चीजों को परक्ती है और उसकी सफलता विफलता को तुलनात्म गुरूप में भी एनलाईज करती है और हर एक बात को तर्क के आधार पर तत्थ के आधार पर स्विकार करती है भारत में गैस बेज एकोनॉमी को लेकर अभी जो काम हो रहा है उसमें भी कई तर्क और तत्य बहुत ही महत्वपुण है साथियों हमारे देश में पहली इंटर स्टेट नेचरल गैस पाइपलाइन 1987 में कमिशन होई थी पहली पाइपलाइन 1987 में कमिशन होई थी इसके बात 2014 तक याने 27 साल 27 एर्स में भारत में 15,000 किलोमेटर नेचरल गैस पाइपलाइन बनी आज देश भर में पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिन 16,000 किलोमेटर से जादा नई गैस पाइपलाइन पर काम चल रहा है ये काम अगले 4-6 साल में पूरा होने वाला है अब कल्पना कर सकते हैं जितना काम 27 वर्सों में हुआ हम उससे जादा काम उसके आधे समय में करने का लक्ष लेकर चल रहे हैं साथियों इसी तरफ एक और उदारन है CNG स्टेशन का हमारे देश में पहला CNG स्टेशन 1992 के आस्पाश शुरू हुआ था साल 2014 तक 22 साल में हमारे देश में CNG स्टेशनों की संख्या 900 से जादा नहीं थी 900 से जादा नहीं थी जबकि पिछले छे वर्षों में 1500 के करीम नए CNG स्टेशन शुरू हुए हैं अब सरकार इस लक्ष पर काम कर रही हैं कि देश बर में CNG स्टेशनों की संख्या को 10 हजार तक पहुँचाया जाए अभी जो ये पाइपलाइन कमिशन हुई है ये भी किरला और करनाटगा के अनेग शहरों में 700 CNG स्टेशन खुलने में मदद करेगी साथियों एक और दिल्चस्प आंकडा है PNG कनेक्शन का रसोई में पाइप से जो गैस पहुँचाई जाती है उसका 2014 तक हमारे देश में सिर्फ 25 लाग PNG कनेक्शन थे मदलपी घरों में पाइपलाइन से गैस 25 लाग आज देश में 72 लाग से जादा घरों की रसोई में पाइप से गैस पहुँच रही है कोची मेंगलूरू पाइपलाइन से 21 लाग और नए लोग PNG सुवीधा का लाब ले पाएंगे भाई और भेनों लंबे समय तक भारत में LPG कवरेट की स्थिती क्या रही यह हम सभी जानते हैं साल 2014 तक जहां 14 करोड LPG कनेक्शन देश भर में थे वही बिते 6 सालों में इतने ही नए कनेक्शन और दिये गए हैं उजवला योजना जैसी स्किम से देश के 8 करोड से जादा गरीब परिवारों के घर कुकिंग गैस तो पहुँची हैं साथी इस से LPG से जुड़ा इंफरस्ट्रेक्टर भी देश में मजबूत हुआ है साथियों एक बड़ी वज़े रही ही कि कोरोना काल में देश में रसोई गैस की किलत कभी नहीं हुई गरीब से गरीब को हम उस मुश्किल समय में करीब बारा करोड मुप्त सिलिंडर उपलब्द करा पाए है साथियों सरकार के इन प्रयासों का इतनी तेजी से किये जा रहे कारियों का एक और प्रभाव हुआ है उतनी हो नहीं पाती याद करिए हमारे हाँ कैरोसीन को लेकर कितनी लंबी लंबी लाइने लगा करती थी राच सरकारे भारत सरकार को चीछिया लिखती थी कैरोसीन का कोटा बढ़ाने के लिए कैरोसीन की डिलिवरी के लिए केंदर और राज़ के बीच में हमेशा तनाव रहता था आज जब रसोई के लिए गैस आसानी से मिल रही है रसोई तक गैस आसानी से पहुँच रही है तो केरोसिन की किल्लद भी कम हुई है आज देश के कई राज्य और केंदर सासित प्रदेश खुद को केरोसिन मुक्त राज्य गोशित कर चुके है Friends, our government believes in an integrated approach for energy planning Our energy agenda is all inclusive Since 2014, we have brought in various reforms across the oil and gas sector These reforms cover exploration and production Natural gas marketing and distribution We plan to achieve one nation, one gas grid We also want to shift to gas-based economy The use of natural gas has several environmental benefits The government is taking policy initiative To increase the share of natural gas in India's energy basket From 6% to 15% Crores of rupees would be invested in the oil and gas sector in this decade itself Dedication of this Kochi-Mangluru natural gas pipeline of Gail Is a part of our journey to move towards one nation, one gas grid Clean energy is important for a better future The pipeline will help improve clean energy access Our government is also making many efforts in other sectors Take for example, the Swachh-Bharad movement The efforts to increase LED bulbs for electric or electric mobility The staff atchef-Bharad movement Sathiyo383813를 Phabasa 2.3 The waters are made by change Some of our dementors The должно be changed Hi, thanks! Tala Tiktaak See this The water that does look at nature The water that does look at nature The water that does look at the natural gas To focus at natural gas Then, the water that does look at nature The water goes on the inner gas उसको भी डावर्शी भाइट कर रहा है अभी हाली में गुजरात में दुनिया के सबसे बड़े दुनिया के सबसे बड़े रिन्योबल एनर्जी प्लांट का हाइब्रिड हाइब्रिड सिस्टिम का रिन्योबल एनर्जी प्लांट का काम शुरू हुआ है विन और सोनर कमबाइन इसी तरह आज देश में ही बायो फ्यूल्स पर बहुत बड़े स्थार पर काम चल रहा है गन्ना हो या अन्य एग्रो प्रोडक्स हो इनसे इथेनोल के निर्मान पर गंबीरता से काम किया जा रहा है अगले 10 साल में पैट्रोल में होने वाली इथेनोल ब्लेंडिंग को 20 परसंट तक करने का लक्ष रखा गया है यही नहीं इलेक्ट्रिक मोबिलिटी से जुड़े सेक्टर को इसमें जुड़े इंफासेक्टर को भी बहुत अधिक प्रोच्छान दिया जा रहा है हम देश वाची को परियाप्त सस्ता प्रदूशन रहित इंधन मिले बिजली मिले इसके लिए हमारी सरकार पूरी प्रतिवत्यता से काम कर रही है भाई और भेनों देश के संतुलित और तेज विकास की सोच हमारे कोस्टल एरिया के डेवलेब्मेंट को लेकर भी स्पस्ट रुप से दिखती है केरला हो, कानाटका हो, साउत इंडिया के हर राज में जो समंदर से सटे हैं वहाँ ब्ल्यू एकोनोमी के विकास के लिए एक कम्प्रिहेंसिव प्लान पर काम हो रहा है ब्ल्यू एकोनोमी आप मंदिर भर भारत का एक बहुत बड़ा स्त्रोथ बनने वाला है हमारे पोर्ट्स हो, कोस्टल रोड्स हो, इनको दूसरे माध्यमों से कनेक्ट किया जा रहा है मल्टी मोडल कनेक्टिविटी पर हमारा विशेष फोकस है हमारा कोस्टल डीजन, इज ओप लिविंग का भी मोडल हो रहा है इज ओप डूइंग बिजनेस भी बहतरीन हो, इसी लक्ष के साथ काम किया जा रहा है भाई और भेनों, समुद्री किनारे पर बसी एक बड़ी आबादी हमारे किसानों की है, हमारे मच्वारे साथियों की है ये सभी साथी समुद्री संपदापन निर्भरी नहीं है बलकि इसके बहुत बड़े समुरुक्षक भी है इसलिए पूरे कोस्टल एकोसिस्टिम की सुरुक्षा और समुरुद्धी बहुत जरूरी है बिते सालों में इसके लिए अनेग सार्थक कदम उठाए गए है मच्वारों को डिप सी फिसिंग के लिए जरूरी मदद हो फिसरीज का अलग डिपांटमेंट बनाना हो मत से व्यापार से जुड़े साथियों को भी सस्ते रण के लिए किसान क्रेडिट कार देना हो इससे सामान्य सामान्य मच्वारे साथि को भी लाब हो रहा है कुछ महने पहले देश में 20,000 करोड रुपे की मत से संपदा योजना शुरू की गई है इसका सीधा लाब केरला और करनाटका के लाखो मच्वारे साथियों आज मच्वली से जुड़े एक्सपोर्ट में तो हम तेजी से आगे बढ़ी रहे हैं एक क्वालिटी प्रोसेस सीफूर का हब भारत हो इसके लिए भी हर जरूरी कदब उठाये जा रहे हैं दुनिया में सीवीड की डिवान बढ़ रही है जिसको पूरा करने में भारत एहम भूमी का निभा सकता है सीवीड फार्मिंग के लिए किसानों को जितना प्रोसान मिलेगा उतनी ही तेजी से इस खेत्र में भी हम आगे बढ़ेंगे हम एक जुट होकर संकल्पित भाव से काम करेंगे तभी हम हर राष्ट्रिय लक्ष को तेजी से हासिल कर पाएंगे एक बार फिर कोची मेंगलूरू गैस पाइपलाइंग के लिए करला और करनाटा के सभी नागरीख भावय भेनों को इस काम से जुड़े हुए सभी महानुभावों को अनेक अनेक बधाईया देता हूँ बहुत बधाई देता हूँ धन्यवाद